चमार बुलेटिन यूट्यूब चैनल के सभी दर्शकों को जय गुरु रविदास जी की। दोस्तों, आज हम हरिद्वार में हैं और ये हरिद्वार रानी गली भूपतवाला है। यहाँ पर गुरु रविदास महाराज जी के एक आश्रम के भव्य आश्रम है, इसके आपको दर्शन कराना चाहेंगे। आप देख सकते हैं ये बाहर महाराज जी का चित्र लगा हुआ है और ये गुरु रविदास जी का आश्रम है जो कि भारत माता मंदिर से 200 कदम की दूरी पर पहले है। ये लिखा हुआ है श्री Guru Ravidas Ashram, रानी गली भूपतवाला। ये इसके मेन अंदर हमने एंट्री की है और हम पीछे के साइड में चलेंगे। पीछे की तरफ अभी हम इस कमरे में एंट्री करेंगे और देखिए आप, इसमें बहुत अच्छा एक साफ सुथरा बेड पड़ा हुआ है और ये कमरा लैट्रिन बाथरूम अटेस्टेड है। ये क्या सभी कमरे, जितने भी कमरे यहाँ बने हुए हैं इस आश्रम में, वो सभी लैट्रिन बाथरूम से अटेस्टेड हैं, अलमारियाँ हैं। जो भी यात्री साधु संत इधर आश्रम में आता है उनकी भरपूर सेवा की जाती है। एक सेवादार रहते हैं यहाँ रविंदर जी, वो बहुत अच्छे तरीके से यहाँ सभी की सेवा करते हैं। तो हमारे समाज में ये एक बड़ी उपलब्धि है और बड़े ऐसे बिरले लोग होते हैं जो समाज के प्रति सोचते हैं। वैसे तो अमीरों की भी हमारे समाज में कोई कमी नहीं है, लेकिन कुछ अमीर जो हैं नाम के होते हैं, लेकिन ये सेठ कबीर जी जो हैं इतने हृदय भाव से जो इतने अच्छे हैं इंसान हैं, इतने नेक हैं भगवान, कि इन पर गुरु महाराज की बड़ी कृपा है कि इन्होंने श्री संतोष चैरिटेबल ट्रस्ट के माध्यम से ये आश्रम बना करके जो है संतों की सेवा में हाजिर किया हुआ है, जिसमें कि यहाँ दूर दराज से देश भर से संत आते हैं और यहीं रुकते हैं जब हरिद्वार आते हैं और यहीं पर उनकी सेवा की जाती है और उनसे, उनसे कोई शुल्क चार्ज नहीं लिया जाता। देखिए, हमारे आश्रमों को कोई बाहर से आमदनी तो नहीं होती, लेकिन हम सभी यात्रियों को या हमारे समाज के लोगों को उनमें जब भी हम कभी जाना हो, रुकना हो, तो अपनी तरफ से कुछ ना कुछ दान पुण्य सेवा डोनेट करके आना चाहिए, क्योंकि वहाँ बिजली भी लगती है, साफ़ सफाई भी, देख रेख के लिए भी उन जो बंदे रखे हुए हैं उनको भी पैसा देना पड़ता है। तो ये भी एक बड़ी बात है कि उन्होंने इतनी बड़ी सेवा निभाई और एक हरिद्वार जैसी जगह में ज़मीन खरीद के आश्रम बनाना, फिर वहाँ पूरा मैनेजमेंट संभालना और कितने लोग वहाँ रोज़ जाते हैं, रुकते हैं, ठहरते हैं। ये दूसरा रूम है, ये भी लैट्रिन बाथरूम अटैच्ड है, एसी लगा हुआ है, सामने गुरु महाराज जी का चित्र लगा हुआ है और ये बेड पड़ा हुआ है, शीशा लगा हुआ है। तो इसी तरह से जो है हर तरह की सुविधा दी, दी हुई है।
तो हम लोगों को भी अपने आश्रमों को बड़ा मान सम्मान करना चाहिए, उनमें खूब सेवा करनी चाहिए और हमारे लोगों को इसी तरह हर ज़िले में, हर शहरों में गुरु रविदास जी महाराज के नाम से बड़े भव्य आश्रम बनाने चाहिए, भवन बनाने चाहिए, ताकि हमारे लोग जो हैं उनमें ठहर सकें, उनमें उनकी सेवा हो सके। ये यहाँ के सेवादार हैं रविंदर जी, जो बड़ी साफ़ सफाई इनको बहुत पसंद है, बहुत साफ़ सुथरा रखते हैं इसको बना करके। अभी हम आपको ऊपर लेकर के चलते हैं। अभी हम सीढ़ियों से ऊपर जा रहे हैं। और ये आश्रम का किचन है, जिसमें रविंदर जी भोजन प्रसाद पकाते हैं। उधर सिंक लगा हुआ है, बर्तन भांडे इधर सब रखे हुए हैं, आरओ लगा हुआ है, फ्रिज रखा हुआ है। मतलब हर तरह की सुविधा जो भी एक आश्रम में होनी चाहिए वो सभी हैं। यहाँ डाइनिंग टेबल लगा हुआ है, यहाँ पर जो है मेहमानों को, अतिथियों को, संतों को खाना खिलाया जाता है बिठा करके। और यहाँ भी गुरुजी का प्रतिमा लगा हुआ है। जर्रे जर्रे में रविदास जी महाराज हैं, क्योंकि इन कबीर सेठ जी की महानता यह है कि उन्होंने गुरु रविदास जी महाराज में आस्था रखते हुए इतना बड़ा कार्य किया। महाराज जी उनको सदैव आनंदित स्वस्थ रखें और अंधन के भंडार भरे रखें। हमारे समाज के लोगों को इस तरह के कार्य करने चाहिए। बड़ा मन लगता है जब देखते हैं हम अपने पूर्वजों की धरोहर अपने गुरुओं के नाम से बनाते हैं। ये सबसे ऊपर अभी हम आ गए हैं। यहाँ पर गुरु जी का दरबार लगा हुआ है, सतगुरु रविदास जी महाराज का। यहाँ ऊपर आते हैं और आने के बाद मत्था टेकते हैं, बंदगी करते हैं और महाराज जी का सिमरन करते हैं, भजन करते हैं। और एक बड़ी बात और बता दूं कि जो दमड़ी यात्रा निकलती है हरिद्वार से, यहाँ यहीं से चलती है और वो गंगा घाट गुरु रविदास मंदिर तक जाती है, जो पुल के पास बना हुआ है। उनका मैनेजमेंट भी यही कबीर जी करते हैं और साधु संतों की बल्ला डेरा के संतों की संत निरंजन दास जी की रहनुमाई में उनकी दया छत्र छाया में निकाली जाती है और बड़े भव्य शोभा यात्रा के रूप में यहाँ से लेकर के जाते हैं। और यहाँ पर सत्संग में भंडारा भी फरमाया जाता है। वो साल में एक बार निकालते हैं, शायद अप्रैल के महीने में। अभी दो साल से तो कोरोना की वजह से नहीं निकाल पा रहे। तो बड़ा ही आलीशान और बड़ा भव्य गुरु रविदास जी महाराज का आश्रम बना। तो आप लोगों का कभी इधर आना हो हरिद्वार में तो ज़रूर इधर महाराज जी के आश्रम के दर्शन करके जाएं। हरिद्वार रानी गली भूपतवाला श्री Guru Ravidas Ashram. और सेठ कबीर जी इसके चेयरमैन हैं।
ये सबसे ऊपर हम आ गए हैं, अभी आपको इधर का पूरा हरिद्वार देखने को मिलेगा। इधर से नए जितने भी ये सभी के अपने अपने आश्रम होते हैं, अपने अपने भवन बनाए हुए होते हैं। और हमारे भी ज़्यादा से ज़्यादा आश्रम और भवन होने चाहिए। हमारे हरिद्वार में बहुत ही गिने चुने आश्रम हैं, एक दो तीन, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पाँच छः आश्रम हैं हरिद्वार में, नहीं तो हमारे सैकड़ों की तादाद में होने चाहिए। हमारे लोगों को बड़े बड़े आश्रम यहाँ बनाने चाहिए, पैसा इकट्ठा कर करके कमेटियाँ संस्थाएं बना बना करके, उससे दो पैसे की आमदन भी होती है और समाज में एक बड़ा मैसेज भी जाता है। तो आप देख रहे हैं और देखने के साथ साथ में इसी तरह की वीडियो मैं आपके बीच में जो है लाता रहूँगा। तो आप सभी से मेरा निवेदन है, वैसे तो मैं बहुत कम अपील करता हूँ तो लेकिन मैं अपील कर रहा हूँ आप लोगों से कि आप चमार बुलेटिन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें और अपने तक भी वीडियो को ज़रूर भेजें।